सो हेलो स्टूडेंट, आज देखिए हम लोग करेंगे टेस्ट सीरीज नंबर 48, ठीक है। इससे पहले क्या है 47 टेस्ट सीरीज हम लोग कर चुके हैं। इसके लिए हमने अलग से प्लेलिस्ट बना दी है, आप वहां से जाकर भी स्टडी कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हम 10 क्वेश्चन शामिल किए हैं, आइए देखते हैं पूरी व्याख्या सहित। ओके, सो यहाँ पे पहला क्वेश्चन है कि कन्नड़ साहित्य के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है, ठीक है। तो ये चार ऑप्शन आपके सामने हैं। चलिए देखिए इसका राइट ऑप्शन देखते हैं। ऑप्शन बी कह रहा है कि पंप प्रथम अथवा आदि पंप ने आदि पुराण की रचना की है, ठीक है। पंप का विक्रमार्जुन विजय रथ, रत्न का साहस भीम विजय महाभारत के कथानक पर आधारित है, ठीक है। तो अतः कथन क्या है, बी असत्य है, अन्य तीनों कथन क्या है, सत्य होंगे। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन है, गणित शास्त्र का संस्कृत से तेलुगु में अनुवाद किसने किया था? चलिए अब इसका राइट ऑप्शन देखते हैं। राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी, पौलुरुमलन तथा एलुंगति पेदन ने संस्कृत मूल से तेलुगु में गणित शास्त्र ग्रंथ का अनुवाद किया, ठीक है। अगर हम बात करें तो 12वीं शताब्दी में नन्य चोल ने कुमार संभव की तेलुगु में रचना की। अनेक विषयों तथा विधाओं से पनपने वाली रचनात्मकता ने तेलुगु साहित्य को पर्याप्त समृद्ध किया। चलिए अगला क्वेश्चन है, कंबन तथा ओटकुट किस भाषा के साहित्य से संबंधित है? तो देखिए यहाँ पे राइट ऑप्शन देखते हैं। राइट ऑप्शन है ऑप्शन डी। देखिए कब्बन, ओटकुटन और पुगलेनिद तमिल साहित्य के त्रिरत्न माने जाते हैं, ठीक है। कब्बन तथा ओटकुटुन कुलोतुंग चोल की राज्यसभा को सुशोभित करते थे। कंबन ने तमिल में रामायण की रचना की। पुगलेनिद ने महाभारत के नल दमयंती तथा को नल बेओड़ा, ठीक है, नाम से ललित्यपूर्ण शैली में तमिल काव्य का रूप दे दिया। कुलोतुंग प्रथम के ही शासनकाल में अब्बे द्वितीय यानी महिला ने नन्नुर कौवे, कलिवी ओलुकुलुम आदि ग्रंथ काव्यों की रचना की, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे तमिल साहित्य का व्यास माना जाता है? तो देखिए इसका राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी, 11 त्रिमूरों के विशाल संग्रह प्रस्तुत करने के कारण नबी अंडार नबी को तमिल व्यास भी कहा जाता, ठीक है। शैव संतों से संबंधित परु अपुराणम नामक शक्लिलार की रचना आज भी लोकप्रिय है। ज्ञातव्य है कि त्योरम तथा चिरुवाचकम भजन के रचयिता तिरुमूलर ने के अलावा नबी अंडार नबी तथा शैलिकार के भजन भी तिरुमुरों में संकलित है। तो व्याख्या आप नोट भी कर सकते हैं।
चलिए अगला प्रश्न है, किस मुस्लिम इतिहासकार ने रजिया के विषय में लिखा कि उसमें सुल्तान होने के सभी गुण मौजूद थे, परंतु सारे गुणों का फायदा ही क्या हुआ जब वह एक स्त्री के रूप में पैदा हुई? तो देखिए यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी मिनहाजुस सिराज। ठीक है, अगर आप लोगों ने पढ़ा होगा तो इसका राइट ऑप्शन कर लेंगे। आइए देखते हैं। ऑप्शन सी मिनहाजुस सिराज ने लिखा कि रजिया बुद्धिमान लोग अपने राज का कल्याण करने वाली, न्यायप्रिय, अपनी प्रजा का पालन करने वाली योम एक महान योद्धा थी। दुर्भाग्य ये था कि वह एक स्त्री के रूप में पैदा हुई, इसलिए अमीर वर्ग ने उसे शासक के रूप में स्वीकार नहीं किया। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। मंगोल आक्रमणकारी चंगेज खां भारत की उत्तर पश्चिमी सीमा पर किस शासक के शासनकाल में आया था? देखिए इसका राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी। ठीक है, अगर हम बात करें तो मंगोल नेता चंगेज खान भारत के उत्तर पश्चिम सीमा पर इल्तुतमिश के शासनकाल में आया था। ठीक, ख्वारिज्म शाह का पुत्र जलालुद्दीन मकबन्नी ने इल्तुतमिश से चंगेज खां के विरुद्ध सहायता मांगी, जिसे इल्तुतमिश ने अस्वीकार कर दिया, ये डर की वजह से। ठीक है, विदित हो कि 1224 में मकबन्नी वापस लौट गया, जिससे मंगोल आक्रमण से दिल्ली साम्राज्य को कोई क्षति नहीं पहुंची। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है, दिल्ली का वह प्रथम सुल्तान कौन था जिसने नियमित सिक्के जारी किए तथा दिल्ली को अपने साम्राज्य की राजधानी घोषित किया? तो इसका राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी, यानी इल्तुतमिश ने। इल्तुतमिश 1210 से 1236 ने भारत में सल्तनत काल में सर्वप्रथम शुद्ध अरबी सिक्के चलाए थे। अगर हम बात करें तो सल्तनत युग के दो महत्वपूर्ण सिक्के चांदी का टका और तांबे का जीलतर इल्तुतमिश ने आरंभ किए तथा सिक्कों पर टकसाल का नाम लिखवाने की परंपरा शुरू की। बारह सौ उनतीस में इल्तुतमिश को बगदाद के खलीफा से खिलाफत का प्रमाण पत्र प्राप्त हुआ। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन बलबन से संबंधित नहीं है? तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी। देखिए इक्तादारी व्यवस्था की शुरुआत इल्तुतमिश ने की। ठीक है, अतः कथन भी गलत है, अन्य कथन बलबन के संदर्भ में सही है। देखिए उल्लेखनीय है कि नसरुद्दीन महमूद ने बलबन को उलूग खां की उपाधि दी। ज्ञातव्य है कि बलबन ने राजत्व के सिद्धांत का स्वरूप फारस की परंपरा से ग्रहण किया और राजा को नियाबत खुदाई, ईश्वर का प्रतिनिधि बनाया। ठीक है, साथ ही बलबन ने इल्तुतमिश द्वारा गठित तुर्काने चहलगानी को समाप्त कर दिया। बलबन के काल में एकमात्र विद्रोह बारह सौ उन्यासी ईस्वी में बंगाल के सूबेदार तुगरिल खान ने किया था, जिसका दमन बलबन ने किया। ठीक है, तो ये क्वेश्चन था। चलिए अगला क्वेश्चन है, किस सुल्तान की न्याय व्यवस्था के संदर्भ में इब्ने बतूता ने लिखा कि सुल्तान के महल के सम्मुख संगमरमर के दो सिंह बने हुए थे, जिनके गले में घंटियां लटकी हुई थी। पीड़ित व्यक्ति इन घंटियों को बजाता था, उसकी फरियाद सुनकर तुरंत न्याय की व्यवस्था की जाती थी। तो ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। तो इसका राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी। इब्ने बतूता ने इल्तुतमिश की न्यायिक व्यवस्था के संदर्भ में लिखा है कि सल्तनत काल में न्याय व्यवस्था का प्रधान काजी उल कुजात था, ठीक है। तो ये काफ़ी अच्छे क्वेश्चन माने जाते हैं। चलिए अगला प्रश्न है, बलबन के राजत्व सिद्धांत के विषय में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला है क्या है कि नियाबत खुदाई का अर्थ ईश्वर का प्रतिबिंब, दूसरा है कि जिले अल्लाह से तात्पर्य ईश्वर का प्रतिनिधित्व। उपयुक्त में से कौन सा कथन सही है? तो देखिए यहाँ पे जो है आपके ऑप्शन डी दोनों कथन असत्य है। नियाबत खुदाई से तात्पर्य है राजा धरती पर ईश्वर का प्रतिनिधित्व है, ठीक है। और जिले अल्लाह से तात्पर्य है कि राजा ईश्वर का प्रतिबिंब है, इसका हृदय दैवी प्रेरणा व क्रांति का भंडार है, ईश्वर की राजा को दायित्व पूर्ति के लिए प्रेरित व निर्देशित करता है। तो ये था टेस्ट सीरीज नंबर 48, ठीक है। इससे पहले जितने भी टेस्ट सीरीज है उसकी लिंक हमने प्लेलिस्ट में बना दी है, आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप वहाँ से जाकर स्टडी कर सकते हैं। देखिए इस टाइप के क्वेश्चन जो है आपके pcs में पूछे जा रहे हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you, धन्यवाद। जी हाँ, और मेहनत से तैयारी कीजिएगा। ओके।